हेई गाईज आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ आपके सिंपल और टिकाओ अच्छा हेर सिरम घर पे किस तरह से बना सकते हैं च्योंकि आपके बालों को बनाएगा सिल्की, सॉफ्ट, स्मूध और स्ट्रेट तो देरी के बीना जल से इसकी रेसि स्पून ग्लिस्रिन डालने के बाद इसमें हम आधा चमच बादाम का तेल डालेंगे यानि की आलमन्ड ओईल आप इसकी जगा ओलिव ओईल या फिर कोकोनेट ओईल का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब इसमें एक वाइटिमिनी की कैपसूल डालेंगे इससे ज़्याधा कैपसूल बिलकुर ना डालें तो सबसे पहले इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए देखिए मैंने मिक्स कर लिया है और इसका टेक्शर काफी क्रीमी और क्लावडी सा है अब मैं इसमें डालोंगी गुलाब जल यानि की रोस वाटर तीन बड़े चमच हमें इसमें डालना है गुलाब जल डालने के बाद इससे अच्छे से मिक्स कर लीजिए अब इसमें तीन और बड़े चमच गुलाब जल हम इसमें डालेंगे हेर सिरम थोड़ा पतला होता है तो इसमें हम टोटल 6 टेबल स्पून गुलाब जल डाल रहे है तो आप फाइनली सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए दोस्तों ये जो होमेट सिरम है इसका जो मैंने रेसिपी बताई है आप इसे करेक्ट फॉलो करेंगे बनके तेयार होगा और ये बिल्कुल करक्ट मेजिरमेंट है आप इसे मेजिरमेंट से बनाईएगा और देखिए finally हमारा जो hair serum है वो बनके तियार है देखिए इसकी consistency ना जादा पतला है ना जादा थिक है बिल्कुल सही consistency है जो कि हमारे बालों पर लगाने के बाउ टिकी भी रहेगी बिल्कुल बाल सौफ्ट सिल्गी स्मूध हो जाएंगे इस hair serum को स्टोर करने के लिए आप कोई भी बॉटल या फिस प्रे बॉटल में इसको स्टोर कर सकते हैं और सबसे अच्छे बात यह है कि आप इसे रूम टेंप्रेशर पर दो हफ़ते के लिए और फ्रिज में एक मैने के लिए आसाने से स्टोर करें अब मैं बताती हूं कि आपको इस hair serum को यूज कैसे करना है जब आप अपने बाल अच्छे से धोले दूने के बाद बालों को सूखने दे उसके बाद इस hair serum से पूरे बालों पर स्प्रे करें और इसे अप्लाय करें ऐसा करेंगी तो आपके बालों में अच्छी से चमक होग ये को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलको न भूले मिलती हूं अगली वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर